लेकिन इस पर राजनीति तब शुरू हो गई जब ये खबरें आई कि महाराष्ट्र, केरल और राजस्थान जैसे राज्यों ने मजदूरों से रेलवे टिकट के पैसे भी वसूलने शुरू कर दिए।
कि मजदूर अपने पैसे देंगे और इसके लिए राज्य जो है यानी कि गुजरात, वो अन्य राज्यों के साथ तालमेल बिठाएगा।
तो उसके लिए जिम्मेदार डोनाल्ड trump अभिवादन समिति, गुजरात गवर्नमेंट और गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन, ये तीनों की क्रिमिनल नेग्लिजेंसी की वजह से आज ये हालात हुए हैं।
ગુજરાત એટલે વિકાસ, વિકાસનો અર્થ જ ગુજરાત થઈ ગયો।
प्रधानमंत्री मोदी के गृह राज्य गुजरात में कोविड उन्नीस की स्थिति दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। अहमदाबाद में एक सप्ताह के लिए पूर्ण तालाबंदी की गई है। केवल दवा और दूध की दुकानें खुली रहेंगी। पैरामिलिट्री को भी सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंडों को सख्ती से लागू करने के लिए तैनात किया गया है। इसी के साथ ही गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने भी अमित शाह से पत्र लिख अपील की है कि कोरोना के इलाज करने के लिए विशेष डॉक्टर गुजरात भेजे जाएं। वहीं दूसरी ओर राज्य के congress अध्यक्ष अमित चावड़ा ने गुजरात के सी एम पर लापरवाही का आरोप लगाया है। एक वीडियो संदेश में उन्होंने कहा कि जनवरी में ही डब्ल्यू एच ओ ने स्पष्ट रूप से कहा था कि corona virus एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। डब्ल्यू एच ओ ने सभी देशों को बड़े समारोह में के आयोजन करने से भी परहेज करने के लिए कहा था। ऐसी चेतावनी के बाद भी नमस्ते trump नामक राजनीतिक प्रोग्राम की योजना बनाई गई।
कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से गुजरात और ख़ास करके अहमदाबाद के हालत बेहद ही ख़राब है। गुजरात में छह हज़ार से ज़्यादा पॉजिटिव केस आ चुके हैं और तीन सौ अड़सठ मौतें भी हो चुकी है। ये सिचुएशन के लिए नमस्ते trump कार्यक्रम जिम्मेदार है, क्योंकि तीस जनवरी को डब्ल्यू एच ओ ने पूरे वर्ल्ड में हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर की थी। अमेरिका ने भी अपने वहाँ इकतीस जनवरी को हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर की थी और सात फरवरी को देश के हेल्थ मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में भी बताया था कि किस हालात का हम सामना करने जा रहे हैं। फिर भी ये कार्यक्रम हुआ। चौबीस फरवरी को प्रेसिडेंट trump अहमदाबाद आने वाले थे, उनके साथ बहुत ही बड़ी तादाद में सिक्योरिटी स्टाफ, डेलीगेशंस और हजारों की तादाद में विदेशी लोग अहमदाबाद आए। न कोई मेडिकल चेकअप हुआ, न स्क्रीनिंग हुआ और एक स्टेडियम में लाखों की संख्या में लोगों को लाया गया। पूरे रूट पे लाखों लोगों को साथ साथ खड़ा किया गया। डब्ल्यू एच ओ की जो सोशल डिस्टेंसिंग की गाइडलाइन थी उसका भंग हुआ और जो मेडिकल प्रिकॉशंस लेने चाहिए वो भी नहीं लिए गए। उसकी वजह से कम्युनिटी ट्रांसमिशन यहाँ से शुरू हुआ और आज लोग मर रहे हैं। तो उसके लिए जिम्मेदार डोनाल्ड trump अभिवादन समिति, गुजरात गवर्नमेंट और गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन, ये तीनों की क्रिमिनल नेग्लिजेंसी की वजह से आज ये हालात हुए हैं।
हमने पहले ही गुजरात में एक महत्वपूर्ण प्रवासी श्रमिक आंदोलन देखा है, जहां श्रमिक बुनियादी चीजों की मांग करने के लिए सड़कों पर आ गए थे।
तब मेन स्ट्रीम मीडिया हमारा चुप था और वह सिर्फ महाराष्ट्र की बात कर रहा था क्योंकि वहां पर bjp की सरकार नहीं है। एक तरफ जहां bjp का दावा है कि श्रमिकों को घर जाने के लिए रेल किराया नहीं लिया जा रहा, वहीं मीडिया ने भी गुजरात की बात ना करते हुए यही बताया कि जिन राज्यों में congress की सरकार है सिर्फ वहां ही मजदूरों से पैसा लिया जा रहा है।
राज्य सरकारों ने खुद केंद्र सरकार से यह अनुरोध किया था कि उनके यहां पर फंसे हुए मजदूरों को उनके राज्यों में ले जाने के लिए स्पेशल ट्रेन्स चलाई जाएं। इसके बाद केंद्र सरकार ने स्पेशल ट्रेन्स चलाने का फैसला लिया और वो उनकी इस रिक्वेस्ट को मान लिया उन्होंने कि स्पेशल ट्रेन्स चलाई जाएं, जिसमें करीब पंद्रह राज्यों में पैंतालीस स्पेशल ट्रेन्स चली। लेकिन इस पर राजनीति तब शुरू हो गई जब ये खबरें आईं कि महाराष्ट्र, केरल और राजस्थान जैसे राज्यों ने मजदूरों से रेलवे टिकट के पैसे भी वसूलने शुरू कर दिए। महाराष्ट्र और राजस्थान में तो खुद congress और उनके सहयोगी दलों की ही सरकार है। आपने देखा होगा महाराष्ट्र में भी congress की सरकार है जहां वो सरकार में शामिल है, और राजस्थान में भी। इसके बाद congress और सोनिया गांधी की टीम ने यह कहना शुरू किया कि केंद्र सरकार मजदूरों से टिकट के पैसे ले रही है और मजदूरों के किराए का पूरा पैसा अब congress चुकाएगी। अगर सरकार नहीं दे सकती तो congress इसका पैसा चुकाएगी। जबकि पहली बात तो यह कि रेलवे ने किसी मजदूर से कोई पैसा नहीं लिया।
लेकिन असल बात का खुलासा वरिष्ठ पत्रकार abhisar sharma ने news क्लिक पर अपने शो में किया। उन्होंने अपने शो में गुजरात मॉडल की नाकामियों पर बात की, ये भी स्पष्ट किया कि गुजरात ने भी मजदूरों से पैसे लिए हैं।
आपको याद है जब news चैनल्स ने खबर चलाई थी कि किस तरह से केरला, महाराष्ट्र और राजस्थान के अलावा ये वो तीन राज्य हैं जो गरीब मजदूरों से पैसा ले रहे हैं, मगर गुजरात का बिल्कुल जिक्र नहीं था। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, आपके सामने ये सरकारी फरमान है और इस सरकारी फरमान में जो ये चीजें हाईलाइट की गई हैं गुजराती में, उसका मैं आपको अनुवाद करके बताना चाहता हूं। यह सरकारी दस्तावेज का हिस्सा है। राज्य सरकार ने I P S और आई ए एस ऑफिसर्स को नियुक्त किया है ताकि वो राज्यों के साथ तालमेल बिठाएं। किनके लिए? माइग्रेंट वर्कर्स के लिए, मजदूरों के लिए, ताकि वो घर लौट सकें अपने पैसे पर। अश्विनी कुमार जो कि चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस में हैं, उन्होंने कहा है कि जो मजदूर हैं, गरीब मजदूर हैं, उन्हें अपने टिकट्स खुद खरीदने होंगे।
वहीं दूसरी ओर सोनिया गांधी ने भी ऐलान किया था कि मजदूरों का किराया congress पार्टी देगी, पर फिर भी congress की जिन राज्यों में सरकार है वहां भी सरकारी पैसे से ही इसका भुगतान किया जा रहा है। यहाँ सवाल ये उठता है कि सरकारी पैसे से भुगतान क्यों हो रहा है? congress पार्टी अपने फंड से उनका भुगतान क्यों नहीं कर रही, जैसा कि उन्हें करने के लिए सोनिया गांधी ने कहा था।
congress पार्टी ने निर्णय लिया कि हर प्रदेश में जरूरतमंद श्रमिक भाइयों और बहनों के घर लौटने की रेल यात्रा का खर्च उठाएंगे।
मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब जल्दी से जल्दी अपने प्रियजनों के पास पहुँच पाएंगे।
वहीं राहुल गांधी ने फरवरी से ही corona virus के उभरते खतरे से बार बार आगाह किया था, लेकिन गुजरात सरकार व्यस्त थी और पूरी तरह से नमस्ते trump की तैयारियों में तल्लीन थी, जिसमें पूरे राज्य के तंत्र को भीड़ जुटाने के लिए लगा दिया गया था। trump के स्वागत के लिए लाखों लोग स्टेडियम में इकट्ठा हुए थे। अगर गुजरात सरकार ने उसी समय से स्वास्थ्य आपातकाल की तैयारी शुरू कर दी होती तो चीजें बहुत अलग होती। ये सब तथाकथित गुजरात मॉडल की स्वास्थ्य सेवाएं और सामाजिक सुरक्षा विफलता की खेदजनक स्थिति को उजागर करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने सरकार बनने से पहले गुजरात मॉडल की काफी तारीफ भी की थी और इस मॉडल को पूरे देश में लागू भी करने को कहा था।
मैं बड़े दायित्व के साथ आज कहना चाहता हूं कि जैसे दुनिया गुजरात के विकास के मॉडल की चर्चा कर रही है, जैसे दुनिया गुजरात के गवर्नेंस के मॉडल की चर्चा कर रही है, वो दिन दूर नहीं है जब हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान के बाहर के लोगों को गुजरात के उस मॉडल की चर्चा करनी पड़ेगी जिसमें शांति, एकता, भाईचारे के साथ कैसे सबका विकास हो सकता है।
અને ક્યાંય કોઈ બોલે વિકાસ તો સામેથી જવાબ મળે ગુજરાત. વિકાસ એટલે ગુજરાત, ગુજરાત એટલે વિકાસ. વિકાસનો અર્થ જ ગુજરાત થઈ ગયો.
हम तो यही उम्मीद करेंगे कि हमारा मीडिया भी थोड़ी हिम्मत दिखाएगा और भाजपा सरकार से सवाल करने की हिम्मत करेगा और उनसे पूछेगा कि मजदूरों की मदद के लिए सरकार क्या कर रही है। Bureau report, Punjab Today T V.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.